नवरात्रि का उपवास और भूखी सास। सास ने पकड़ ली थी नवरात्रि के उपवास रखने की जिद।
नौ माताओं के लिए नौ दिन व्रत रखूंगी। मैया की भक्ति में शक्ति है। मैया हमारे परिवार को अपना आशीर्वाद जरूर देंगी।
लेकिन अपना शरीर तो देखिए माँ जी, आपका एक पाँव घर में रहता है और एक पाँव डॉक्टर के यहाँ। फिर से बीमार हो गई तो जय माता दी के साथ राम नाम सत्य भी।
अरे राम राम राम, कैसी बातें कर रही हो बहू। राम नाम सत्य हो मेरे दुश्मनों का। मुझे व्रत रखने से मत रोको बहू,
वरना देवी माँ नाराज हो जाएंगी।
नहीं, तुम्हारी सासू माँ नाराज हो जाएंगी।
अरे पर माँ, भूखे क्यों रहना है? देवी माँ थोड़ी ना चाहती होंगी कि उनके भक्त भूखे रहें। और आपकी तो सारी मनोकामना पूरी हो चुकी है ना माँ।
लालच है बेटा लालच, बुढ़ापे में भी खत्म नहीं होती।
अरे तुम चुप करो जी, तुम्हारी भी उम्र है भक्ति भाव करने की। ज्यादा बड़बड़ की ना तो तुमसे भी उपवास रखवा लूंगी। हाँ।
अरे रौद्र रूप क्यों धारण कर रही हो मेरी माँ, रख लो व्रत।
ठीक है माँ, बस अपनी हेल्थ का ध्यान रखना।
अरे उसकी चिंता तुम मत करो बेटा, मैंने टीवी पे देख लिया है कि व्रत में क्या क्या खाने से शरीर में कमजोरी नहीं होती। ओ, अच्छा ही है, वरना ऐसा ना हो कि नौ दिन के बाद तुम मैया के द्वार की जगह सीधा हरिद्वार। अरे तुम मुझे हरिद्वार क्यों भेजना चाहते हो? क्योंकि अब तुम्हें मायके तो भेजने से रहा।
बाबूजी क्यों माँ को परेशान करते रहते हो? अच्छा माँ, ये बता दो कि आपको व्रत में खाने के लिए क्या-क्या चाहिए होगा? सास के सामने सब हार जाते हैं। माँ के कहे सामान को बेटा लेकर आता है। नवरात्रि का पहला दिन है।
नाश्ता कर लो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो।
मेरा व्रत से ध्यान भंग मत करो।
अच्छा ठीक है ठीक है, भूख लगेगी तो मेरी तरफ मत देखना। आई बड़ी।
तुम कोई खाना हो जो तुमको देखूंगी, आए बड़े।
<laughs>
माँ जी ये लीजिए आपका फरियाली मिक्सचर, इससे व्रत नहीं टूटेगा।
अरे इतना सा, दिन भर भूखी रहने वाली हूँ, थोड़ा तो और ला दे।
पर ये सब तो सपोर्ट के लिए होता है ना माँ जी, पेट भर के थोड़ी ना खाना होता है।
करवा चौथ का व्रत नहीं रख रही हूँ जो कुछ ना खाऊं पीऊं। हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। तुम इतने सारे व्रत रखती हो तो मेरे लिए करवा चौथ का व्रत क्यों नहीं रखती?
अरे जुबान पे तुम्हारा नाम न रखूं, व्रत क्या खाक रखूंगी तुम्हारे लिए। माँ के कहने पर बहू और भी फरियाली ले आती है, जिसे खाकर माँ डकार मारती है।
इतनी जोर से डकारोगी तो दुर्गा मैया भी डर जाएंगी। तुमने तो उनके शेर से भी तेज आवाज निकाल दी। अरे शेर के जैसा पंजाबी मारती हूं मैं, देखना चाहोगे? तुम्हें पता है ना, व्रत रखते समय हिंसा वाली बातों से, विचारों से और बुरी चीजों से दूर रहना चाहिए।
हम्म, सही कहा, बुरी चीजों से दूर रहना चाहिए, इसीलिए तो तुमसे दूर जा रही हूँ दूसरे कमरे में। सास ने कई सारी ऐसी चीजें खाई जिनसे व्रत ना टूटे।
बहू, सब्र का फल मीठा होता है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि तू मुझे शाम तक फल नहीं खाने देगी।
माँ जी, एक घंटे पहले ही तो आपने इतना सारा।
अरे एक खाता ही बना ले, उसमें लिखा करे कि मैंने कितना खाया, कितना पानी पिया।
अरे नहीं नहीं माँ जी, मैं अभी फल लेकर आती हूँ।
जोर से बोलो।
नहीं माँ जी, मैं फल लेकर आती हूँ।
अरे ये नहीं, जोर से बोलो जय माता दी। <laughs>
सासू माँ एक साथ बहुत सारे फल खा लेती है। माँ जी, इतनी जोर से मैं डर गई।
अरे भक्ति की शक्ति की पुकार है।
पुकार नहीं, डकार है।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, चिप्स और लेकर आना जरा, उससे भी व्रत नहीं टूटता।
माँ जी, आज ही सब खत्म हो जाएगा, नाश्ते का ही टाइम है।
अरे ठीक है ना बेटा, मैं अब कुछ खाऊंगी ही नहीं, तुझे इतनी तकलीफ है तो।
नहीं नहीं माँ जी, मेरा मतलब था कि उपवास में सिर्फ इतना खाना चाहिए जितना शरीर के लिए सही रहे। स्वाद के लिए खाने से तो अच्छा है कि उपवास ही मत रखो। माता जी की कृपा तो वैसे भी बनी ही रहती है।
अरे वाह बहू वाह, एक ढोलक और हारमोनियम भी लेकर आना और प्रवचन करने लग जा। श्री श्री एक सौ आठ बहू ईश्वरी माता।
माँ जी, मैं आपके लिए चिप्स लेकर आती हूँ। बहू की सही सलाह को भी सास नजरअंदाज कर देती है। थोड़ी देर में बहू सास को चिप्स लाकर दे देती है।
आलू की चिप्स, आहा, मजा आ गया। आलू किसी भी सब्जी में चला जाता है। आलू पनीर, आलू पालक, आलू टमाटर, आलू भिंडी और तो और पराठे में भी चला जाता है। वैसे ही इंसान को भी हर स्थिति में आलू जैसा होना चाहिए।
थोड़ी देर में वहां ससुर जी आते हैं।
क्या चिप्स खा रही हो?
अरे नहीं जी।
दिख तो चिप्स ही रही है।
अरे तो पूछ क्यों रहे हो?
अरे गुस्सा क्यों हो रही हो? उपवास में गुस्सा नहीं करना चाहिए। और ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ तुम उपवास करती हो, हमने भी तो किया होगा कभी।
नहीं जी नहीं, तुम तो कर ही नहीं सकते। तुम उपवास में भी भेजा खाओगे और भेजा खाने से उपवास टूट जाता है।
<laughs> अच्छा थोड़ी सी चिप्स मुझे दे दो, मन ललचा रहा है।
नहीं, उपवास के लिए है, तुम अपना खाना खा लेना जो भी बने। पूरा दिन सास कुछ ना कुछ खाती रहती है। जैसे ही रात होती है,
बस उपवास हो गया, अब मैं खाना खाऊंगी। जो दिन भर से खा रही थी उसको क्या बोलते हैं?
बाबूजी क्यों माँ को परेशान करते रहते हो?
अरे लड़के, तेरी माँ दिन भर से इतना खा चुकी है कि देश में भूखमरी की समस्या इसी की वजह से बढ़ रही है। और खाने की दिक्कत नहीं है, कितना भी खाए लेकिन सेहत इधर उधर होती रहती है। कुछ ऊपर नीचे हो गया तो तेरी माँ खाने के बाद हाथ धोएगी और तू अपनी माँ से हाथ धो बैठेगा।
अरे इत्तू सा तो खाया था, उपवास भी ना तोड़ू क्या? ठीक है, नहीं खा रही बस।
अरे बहू तुम ही बताओ, ये इत्तू सा मतलब कितना खाया है इसने?
ना जी ना, मैं कुछ नहीं बोलूंगी।
खाना दे रहे हो या नहीं, या नौ दिन बिना जल के उपवास रख लूं? देने के लिए धमकी अच्छी है, सुनने में भी डरावनी लग रही है, पर जैसे तुम्हारी जुबान में स्वाद का खून लगा है ना, तुम भूखी नहीं रह पाओगी।
मैं कसम खाती हूँ जी।
अरे देखो, कसम भी खाओगी तुम। अरे कुछ और दे दो इसको खाने को। ये ले, दाल चावल खा ले बस।
डॉक्टर भी कहते थे कि माँ को आए दिन पेट से जुड़ी समस्या रहती है, बस इसी के लिए घर वाले पहले उन्हें उपवास नहीं करने दे रहे थे, लेकिन जब उपवास करने दिया तो माँ ने इतना फरियाली खाया कि घर वालों की चिंता बढ़ा दी। और जैसा कि घर वालों को डर था, अगले दिन उनकी तबीयत खराब भी हो गई। डॉक्टर को बुलाना पड़ा। अरे जितनी बार आप बीमार होते हो उस हिसाब से तो मुझे एक क्लिनिक आपके घर में ही खोल लेना चाहिए।
या फिर क्लिनिक में ही इनका एक अलग कमरा बनवा देते हैं डॉक्टर साहब।
बाबूजी, पिताजी, मेरे जनक, क्यों हमेशा मजाक करते रहते हो? डॉक्टर साहब, माँ का पेट खराब है। क्या खाया था?
जो मिला जो दिखा सब कुछ। अरे बस भी करो जी।
बस तो तुमको करना था खाते वक्त।
देखिए, खाना अच्छी बात है और उपवास भी आदमी को रखते रहना चाहिए, लेकिन तब जब शरीर लायक हो। पहले दिन ही बीमार हो गई तो आठ दिन कैसे होगा? आप व्रत मत रखो और खाने पीने पे ध्यान दो। मैं गोलियां दे रहा हूँ।
आप भी कुछ खाने को ही दे रहे हो।
हाँ, इससे जल्दी ठीक हो जाएंगी, समझ गई हैं आप?
अब तो तो ठीक ही होना है ना मुझे।
जोर से बोलो।
जय माता दी।
जय माता दी। जय माता दी।